नमस्कार, आज हम wider sleeper के संबंध में कुछ रोचक जानकारियाँ प्राप्त करने वाले हैं। आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे दो प्रकार के wider sleeper T8746 और T8527 के बारे में। इस पूरी वीडियो में हम आपसे कई महत्वपूर्ण सवाल पूछेंगे। उन सवालों को परीक्षा में अवश्य भी पूछा जाता है और वर्तमान की परीक्षाओं में इन सवालों को बहुत ही ज़्यादा पूछा गया है। जैसा कि स्क्रीन पर आप जो पिक्चर देख रहे हैं, इसमें कई प्रकार के इंडिकेशन दिए गए हैं कि आपसे कौन से सवाल पूछे जाएँगे। जैसा कि ओवरऑल लेंथ के बारे में इसमें बताया गया है, दूसरा टोटल वेट के बारे में आपसे पूछा जाएगा, लाइनर्स के बारे में पूछा जाएगा, एमसीआई इंसर्ट के बारे में पूछा जाएगा, यूज होने वाले ईआरसी के बारे में पूछा जाएगा और रबड़ पैड के बारे में आपसे पूछा जाएगा। तो चलें शुरुआत करते हैं आज की वीडियो क्विज को। हमारा पहला सवाल है, Which wider sleeper can hold 60 kg UIC, 60 kg E1 and 52 kg rail section? अर्थात वह कौन सा wider sleeper है जो कि 60 kg UIC rail, 60 kg E1 rail और 52 kg rail तीनों को होल्ड कर सकता है, और उसका नंबर है RT 8746। सवाल दूसरा, Which wider sleeper can hold 136 RE rail और 60 kg UIC rail section? अर्थात वह उस wider sleeper का नाम बताएँ जो कि 136 RE rail को और 60 kg UIC rail section को होल्ड कर सकता है, पर यह रेल 52 kg rail को होल्ड नहीं कर सकता है। तो इसका नंबर है RT 8527। What is the total weight of wider sleeper RT 8527? RT 8527 wider sleeper का कुल वजन कितना होता है? और इसका कुल वजन होता है 346 केजी 873 ग्राम, यानी कि 346.873 KG. Next question, what is the total weight of wider sleeper RT 8746? RT 8746 wider sleeper का कुल वजन कितना होता है? और इसका जवाब है 346.873 केजी। अर्थात जितना 8527 का वजन होता है उतना ही RT 8746 wider sleeper का भी वजन होता है।
Which mark type ERC is used with sleeper RT8746? RT eight seven four six wider sleeper में किस प्रकार का ERC use किया जाता है, अर्थात ERC मार्क कौन सा इस्तेमाल करते हैं? और इसका जवाब है ERC mark 5। Which mark type ERC is used with E sleeper RT eight five two seven? And इसका राइट आंसर है ERC मार्क 5, अर्थात sleeper number RT eight five two seven and eight seven four six दोनों ही wider sleeper में ERC मार्क 5 इस्तेमाल किया जाता है। What is the distance between MCI insert at rail seat of sleeper RT eight five two seven? अर्थात sleeper number RT eight five two seven के इंसर्ट यानी MCI इंसर्ट के बीच में कितना का अंतर रहता है, और उसका अंतर है यानी उसके बीच में गैप जो है वो 170.4 mm होता है, 170.4 millimetre. What is the distance between the MCI insert at the rail seat of the sleeper RT 8746? RT 8746 जो कि बावन केजी रेल भी होल्ड कर सकता है, इसमें MCI इंसर्ट के बीच में कितने का अंतर होता है? And that is 162 mm। Which CGRSP is being used at the rail seat of sleeper RT 8746? RT 8746 wider sleeper के ऊपर में कौन सा CGRSP use किया जा रहा है? And that is T8747. Which CGRSP is being used at the rail seat of sleeper RT 8527? RT 8527 पर कौन सा CGRSP use किया जा रहा है? And that is T8528. Which MS liner is being used with the 136 RE rail on the sleeper RT 8527 on both gauge face side and non-gauge face side? अर्थात जब RT 8527 के ऊपर 136 RE रेल का इस्तेमाल किया जाता है तो उस समय गेज फेस और नॉन गेज फेस साइड में एक ही लाइनर इस्तेमाल करता है, और वह MS लाइनर का नाम क्या है? And that is T eight six one eight.
Which MS liner is being used with 60 kg rail on sleeper RT 8746 on both gauge face and non-gauge face side? अर्थात wider sleeper नंबर 8746 के साथ जब 60 केजी का रेल इस्तेमाल किया जाता है तो कौन सा एमएस लाइनर यानी लोहे का लाइनर गेज फेस और नॉन गेज फेस दोनों साइड में इस्तेमाल किया जाता है? And that is T eight seven four eight. Which MS liner is being used with 52 kg rail on sleeper RT 8746 on gauge face side? जब 8746 wider sleeper के ऊपर में 52 केजी रेल का इस्तेमाल किया जाता है तो गेज फेस और नॉन गेज फेस साइड में अलग-अलग लाइनर इस्तेमाल होते हैं। तो गेज फेस साइड में कौन सा लाइनर इस्तेमाल किया जाता है? And that is T eight seven four nine. Which MS liner is being used with 52 kg rail on sleeper RT 8746 on non-gauge face side? जब wider sleeper 8746 के साथ बावन केजी रेल का इस्तेमाल किया जाता है तो नॉन गेज फेस साइड में कौन सा नंबर का लाइनर इस्तेमाल किया जाता है? And that is T eight seven five zero. Which MS liner is being used with 60 kg rail on sleeper eight seven, sorry, RT 8527 on gauge face side? Wider sleeper number RT 8527 जिस पर बावन केजी का रेल इस्तेमाल नहीं किया जाता है, उसके साथ अगर 60 केजी का रेल इस्तेमाल किया जाता है तो उस कंडीशन में उस पर एमएस लाइनर कौन सा इस्तेमाल होगा, वो भी गेज फेस साइड में, and that is T eight six one six. Which MS liner is being used with 60 kg rail on sleeper RT 8527 on non-gauge face side? Wider sleeper number RT 8527 के साथ जब 60 केजी का रेल इस्तेमाल करते हैं तो नॉन गेज फेस साइड में कौन सा एमएस लाइनर प्रयोग में लाया जाता है? And that is T eight six one seven. Which GFN liner is being used with 136 RE rail on sleeper RT 8527 and both gauge face और non gauge face side? जब wider sleeper number RT 8527 के साथ 136 आरई रेल का इस्तेमाल किया जाता है तो गेज फेस और नॉन गेज फेस दोनों ही तरफ एक ही प्रकार के लाइनर इस्तेमाल किए जाते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन सा जीएफएन लाइनर इस्तेमाल किया जाता है, तो उसका संख्या है T six nine three seven.
Which GFN liner is being used with 60 kg rail on sleeper RT 8746 and both gauge face और नॉन गेज फेस? अर्थात जब wider sleeper नंबर 8746 के साथ 60 केजी का रेल इस्तेमाल किया जाता है तो गेज फेस और नॉन गेज फेस दोनों तरफ में कौन सा जीएफएन लाइनर इस्तेमाल करते हैं? And that is T eight seven five one. Which GFN liner is being used with 52 kg rail on sleeper RT 8746 on gauge face side? जब wider sleeper संख्या RT 8746 के साथ 52 केजी का रेल इस्तेमाल करते हैं तो गेज फेस साइड में कौन सा जीएफएन लाइनर इस्तेमाल होता है? And that is T eight seven five two. Which GFN liner is being used with 52 kg rails on sleeper 8 RT 8746 on non-gauge face side? Wider sleeper number RT 8746 के साथ 52 केजी रेल का इस्तेमाल करने पर कौन सा GFN liner non gauge face side में इस्तेमाल किया जाता है? And that is 8753. Which GFN liner is being used with 60 kg rail on sleeper RT 8527 on gauge face side? जब wider sleeper संख्या RT 8527 के साथ 60 केजी का रेल इस्तेमाल किया जाता है तो गेज फेस साइड में कौन सा जीएफएन लाइनर प्रयोग में लाते हैं? And that is T six nine three eight. Which GFN liner is being used with 60 kg rail on sleeper RT 8527 on non-gauge face side? Wider sleeper संख्या RT 8527 के साथ 60 केजी का रेल अगर इस्तेमाल किया जाए तो GFN liner non gauge face side में कौन सा इस्तेमाल किया जाता है? And that is 6939. At what temperature hot weather patrolling will be started on LWR with wider sleeper track with 1660 sleeper density? यहाँ पर आपसे सवाल पूछा जा रहा है कि अगर आपका LWR track 1660 sleeper density के साथ हो और sleeper की में wider sleeper का अगर प्रयोग किया गया है तो हॉट वेदर पेट्रोलिंग कितने टेम्परेचर के बाद शुरुआत की जाएगी? And that is TD plus 30 degree Celsius.
अब आपके सामने एक ओवरव्यू है जो हम आपसे बात कर चुके हैं अभी तक, उसी को एक बार सिलसिलेवार ढंग से एक समराइज फॉर्म में आपके सामने प्रस्तुत किया गया है। जैसा कि यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर आप देख रही है कि पहला कॉलम है वो T8746 का है। T8746 के साथ 60 के जी यूआईसी रेल का भी इस्तेमाल होता है, 60 के जी ए वन रेल का भी इस्तेमाल होता है और 52 के जी रेल सेक्शन का भी प्रयोग किया जा सकता है। 60 के जी रेल सेक्शन का प्रयोग आप देख रहे हैं 8746 और 8527 दोनों में किया जाता है, पर 52 के जी रेल सेक्शन का प्रयोग सिर्फ 8746 में किया जाता है। ठीक उसी प्रकार 136 आरी रेलों का प्रयोग 8527 के साथ किया गया है। अब यहाँ पर आप कुछ कॉमन चीजें आप देख पाएंगे कि ओवरऑल लेंथ दोनों का 2750 मिलीमीटर होता है। टोटल वेट दोनों का ही 346.873 केजी होता है। दोनों की रेल सीटों पर 1 इन 20 का कैंट प्रोवाइड किया जाता है और दोनों ही wider sleeper में मार्क फाइव ई आर सी जिसका नंबर है T5919 का प्रयोग किया जाता है। इनके इंसर्ट में अंतर होता है कि T8746 चूंकि wider sleeper में बावन के जी का रेल भी इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए यहाँ पर यहाँ इंसर्ट जो है थोड़ा सा चेंज किया गया है। तो यहाँ पर इंसर्ट के जो बीच में डिस्टेंस है वो है 162 एम एम, वही जहाँ पर 136 आर ई भी रेल इस्तेमाल साथ में करते हैं तो उस जगह पर 170.4 एम एम का इंसर्ट के बीच में डिस्टेंस दिया गया है। अब आप यहाँ पर देखें, पहले हम इस बात कर लेते हैं T8746 के बारे में। T8746 में आपको बहुत सारी चीजें याद करने में आसानी होगी। जैसा कि आप अगर देखें तो T8746 wider sleeper है, तो इस wider sleeper के ऊपर में जब wider sleeper में आप रेल की फिटिंग करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आप उस wider sleeper पर क्या रखेंगे, तो नेचुरली है उस पर रबड़ पैड रखा जाएगा। तो आप देखें इसका जस्ट अगला नंबर जो होगा वो सी जी आर एस पी का नंबर है, अर्थात T8746 के बाद T87467 हो जाएगा। तो बहुत आसानी से आप याद कर सकते हैं कि सी जी आर एस पी का नंबर उसके wider sleeper के ड्राइंग नंबर का जस्ट अगला नंबर है। सिमिलरली अगर आप यहाँ पर देखें T8527 में, तो T8527 में भी यहाँ पर सी जी आर एस पी का नंबर T8528 है। तो यहाँ पर आप सी जी आर एस पी का नंबर याद करना आपके लिए बिल्कुल आसान है अगर आपको wider sleeper का नंबर याद है तो।
या अगर सीजीआरएसपी का नंबर याद है तो आप wider sleeper का नंबर आसानी से आप अज्यूम कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि चूंकि हमने, हम पहले कॉलम में वापस चलते हैं तो T8746, तो T8746 में हमने सीजीआरएसपी यानी रबड़ पैड हमने प्लेस कर दिया। अब रबड़ पैड प्लेस करने के बाद इसके ऊपर रेल डाल दी जाएगी और रेल डालने के बाद सबसे पहले हम इसके बाद इसमें लाइनर का प्रयोग करेंगे। तो लाइनर का प्रयोग हम सबसे पहले ऐसा मान के चलते हैं कि सबसे पहले कठोर वाले लाइनर यानी एमएस लाइनर का प्रयोग करते हैं। तो एमएस लाइनर में जब 60 केजी 8746 के साथ 60 केजी रेल का इस्तेमाल किया जाएगा तो दोनों तरफ समान गैप बनेंगे और उस कंडीशन में एक ही प्रकार के एमएस लाइनर का प्रयोग किया जाएगा। तो अगला हमारा नंबर आता है T8747 के बाद T8748 का। तो यहाँ पर एमएस लाइनर में T8748 का इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन जब T8746 के साथ बावन केजी रेल का इस्तेमाल किया जाएगा तो इसमें गेज में चेंज आएगा, तो दोनों तरफ लाइनर में परिवर्तन रखा जाएगा क्योंकि दोनों ही लाइनर की मोटाई अलग-अलग होगी। तो आपने यहाँ पर T8748 तक का नंबर इस्तेमाल कर लिया है, तो यहाँ पर दोनों तरफ में गेज फेस और नॉन गेज फेस साइड में दो अलग-अलग नंबर इस्तेमाल किए जाएंगे। तो गेज फेस साइड में T8749 इस्तेमाल किया जाएगा और नॉन गेज फेस साइड में T8750 का इस्तेमाल किया जाएगा। तो इस प्रकार आपने देखा कि एमएस लाइनर जो प्रयोग किए जा रहे हैं वो कंटिन्यूएशन में इनके नंबर आ रहे हैं। अगर 60 केजी का इस्तेमाल किया तो 8748 और 52 केजी का इस्तेमाल किया तो 8749 और 8750। अब अगर इसे हम track सर्कुलेट पोर्शन में अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ पर इन जीएफएन लाइनर की जगह पर, सॉरी एमएस लाइनर की जगह पर हम जीएफएन लाइनर का प्रयोग करेंगे। तो इसके बाद अगला नंबर जीएफएन लाइनर का हो जाता है। 50 तक हम यूज कर चुके थे, अब हम जीएफएन लाइनर में दोनों तरफ में जब 60 केजी का रेल इस्तेमाल करेंगे तो गेज फेस और नॉन गेज फेस साइड में एक ही प्रकार का लाइनर प्रयोग किया जाएगा और इसका नंबर होगा 8751। और जब उस पर बावन केजी का रेल प्रयोग किया जाएगा तो उसकी जगह पर दो लाइनर इस्तेमाल किए जाएंगे, गेज फेस साइड में अलग और नॉन गेज फेस साइड में अलग। तो 51 के बाद आता है 52, तो 8752 और 8753। इस प्रकार T8746 के साथ प्रयोग किए जाने वाले लाइनर नंबर्स को याद करना बिल्कुल ही आसान है क्योंकि इनके जो नंबर्स हैं वो कंटिन्यूएशन में लगातार ही इनके बनाए गए हैं। तो इसमें याद करने में बिल्कुल किसी भी प्रकार की तकलीफ नहीं होने वाली है। आपको बहुत आसानी से आप दो चार बार इसे आप कॉपी पर लिखें तो आप आसानी से इसे याद कर पाएंगे और ध्यानपूर्वक इस चार्ट को अगर आप देखें तो भी आपको आसानी से याद हो जाएगा।
जो परिवर्तन आया है कि एल डब्ल्यू आर ट्रैक अगर wider sleeper के साथ बनाया गया है तो हॉट वेदर पेट्रोलिंग का टेम्परेचर चेंज कर दिया गया है हम, क्योंकि ये वाइडर है, इससे स्टेबिलिटी ज़्यादा है और इसमें रेजिस्टेंस पावर भी इससे बढ़ गई है। तो जिसके कारण wider sleeper के साथ जहां कहीं भी एल डब्ल्यू आर ट्रैक सोलह सौ sleeper, सोलह सौ साठ sleeper डेंसिटी का प्रयोग किया जाएगा तो वहां पर hot weather patrolling T D plus thirty degree Celsius के बाद ही की जाएगी। अब बात करते हैं T8527 के बारे में। T8527 के साथ में हम यहाँ पर बात कर चुके थे सी जी आर एस पी तक। अब बात करते हैं एम एस लाइनर में। तो एम एस लाइनर के जो भी इसके कोड शुरुआत हो रहे हैं वो 8 सीरीज में ही चल रहे हैं अभी भी। तो एम एस लाइनर में दोनों तरफ में 8618 एम एस लाइनर का प्रयोग किया जाएगा जब 136 आर रेल का इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन जब 60 के जी रेल का इस्तेमाल किया जाएगा तो जैसे यहाँ 52 के जी का रेल इस्तेमाल किया था तो हमने दो प्रकार के लाइनर इस्तेमाल किए थे, तो उसी प्रकार ये 8527 मूलतः जो बनाया गया है 136 आर रेल के लिए बनाया गया है, पर जब उसमें 60 के जी का रेल इस्तेमाल करते हैं तो गेज वेरिएशन आता है, तो इस चलते यहाँ पर एम एस लाइनर अलग अलग चेंज कर दिए जाते हैं, G F N gauge face side में अलग और नॉन गेज फेस साइड में अलग। तो यहाँ पर 8616 और 8617 का इस्तेमाल किया जाएगा। अब इनकी जगह पर अगर ट्रैक सर्कुलेट पोर्शन में जी एफ एन लाइनर का प्रयोग किया जाए तो इनके लिए जो लाइनर जी एफ एन प्रयोग किए जाते हैं दोनों तरफ में 136 आई रेल के साथ में गेज फेस और नॉन गेज साइड में तो 6937 का प्रयोग किया जाएगा। और जब 60 केजी का रेल प्रयोग किया जाएगा तो उस कंडीशन में जी एफ एन लाइनर 6938 और 6939 का प्रयोग किया जाएगा। तो आप यहाँ पर एक बार देख चीज देख पा रहे होंगे, मैंने कुछ कलर्स यहाँ पर जैसे इसमें ग्रीन सिंबल्स के साथ मैंने सारे कर दिए हैं, तो ये सारे कंटिन्यूएशन में आपको नंबर आ रहे हैं। वैसे यहाँ पर आपको थोड़ा नीले जैसे एक कलर है तो इनमें भी आपको दिख रहे हैं 6937, 6938 और 6939 आ रहा है। यहाँ पर हमने इसे नहीं दिया है क्योंकि आप देख रहे हैं रिवर्स पोर्शन आ रहा है, तो यहाँ पर इन बातों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा इन नंबरों को याद करते वक्त में। अगर इसमें से ज़्यादातर नंबर ये आपको याद हो जाते हैं सीरीज के फॉर्मेट में तो कुछ नंबर आसानी से आप याद कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो और wider sleeper से संबंधित जब भी आपसे सवाल पूछे जाए तो आप इन सवालों को परीक्षा में आसानी से दे सकें। धन्यवाद।